नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा Vi MNP FRC commission के बारे में। दोस्तों यदि आप एक वी के रिटेलर हैं तो आज का ये पूरा वीडियो आपके लिए बेहद ज्यादा खास होने वाला है। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना कि आज का ये पूरा वीडियो आपको कैसा लगा है। तो हम बात करते हैं सबसे पहली MNP FRC के बारे में। सबसे पहली वाली जो MNP FRC है दो सौ उन्नीस रुपए की। यदि किसी भी कस्टमर का सिम यदि आप वी में पोर्ट कर रहे हैं और पोर्ट करते समय दोस्तों आप जो है दो सौ उन्नीस वाली MNP FRC select कर लेते हैं तो दोस्तों यहां पर वीआई कंपनी की तरफ से आपको दो सौ रुपए और पैंतालीस पैसे का यहां पर आपको OTF दिया जाएगा आपके लापू में। और दोस्तों ये तो हो गई पहली MNP FRC। अब आगे बढ़ते हैं, अगली जो MNP FRC है वो है आपकी दो सौ उनचास रुपए की। यदि आप किसी भी कस्टमर के लिए दो सौ उनचास वाली MNP FRC करते हैं तो दोस्तों यहां पर वीआई कंपनी की तरफ से आपको दो सौ उनचास वाली MNP FRC पर पूरा दो सौ पैंतीस रुपए और दस पैसे का OTF दिया जाएगा MNP चालू होने यानी कि पोर्ट हो जाने के बाद। तो दोस्तों ये होगी दूसरी MNP FRC। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगली जो MNP FRC निकल के आती है वो है तीन सौ निन्यानवे रुपए की। किसी भी कस्टमर का सिम वीआई में पोर्ट करो और यहां पर पोर्ट करते समय तीन सौ निन्यानवे वाली की MNP FRC select करो और जैसे ही कस्टमर का सिम पोर्ट हो जाएगा यहां पर आपको दो सौ उनतालीस रुपए और यहां पर आपको सैंतीस पैसे का कमीशन दिया जाएगा वीआई कंपनी की तरफ से। ये हो गई आपकी तीसरी MNP FRC commission. अब बात करते हैं Disney Hotstar VIP subscription वाली MNP FRC commission के बारे में। यहां पर पाँच सौ एक वाली जो यदि आप MNP FRC select करते हैं जिसमें दोस्तों आपको दो सौ बयालीस रुपये और अट्ठाईस पैसे का यहां पर कमीशन दिया जाएगा पाँच सौ एक रुपये वाली MNP FRC पे। इसके बाद आती है सात सौ एक रुपये वाली, सात सौ एक रुपये में दो सौ सैंतालीस पॉइंट अट्ठानवे पैसे का यहाँ पर आपको OTF दिया जाएगा वीआई कंपनी की तरफ से। इसके बाद आती है अगली नौ सौ एक रुपये वाली, नौ सौ एक रुपये वाली MNP FRC पर दोस्तों आपको दो सौ तिरपन रुपये पॉइंट अड़सठ पैसे का OTF दिया जा रहा है वीआई कंपनी की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ पर जो है थोड़ा थोड़ा इनमें बदलाव किया गया है, जो बदलाव मैंने आपको बता दिए हैं। यहाँ पर दोस्तों पुरानी, पुरानी में थोड़ा बहुत यहाँ पर जो है कुछ किसी में घटाया है किसी में बढ़ाया है, इस प्रकार से यहाँ पर सभी MNP FRC मैंने आपको बता दिए हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें और यदि आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो आप हमें वहाँ पर भी लाइक और फॉलो करना ना भूलें। मैं लेता हूँ इजाजत, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।